Hello everyone, welcome to my channel MCBMcb. आज हम एक डिफरेंट एंड इजी मेथड के साथ एक ब्यूटीफुल sareekuchu डिज़ाइन बनाएंगे जो लेस देन टू आवर्स के अंदर अंदर इजीली बन जाएगा। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने दो कलर के सिल्क thread लिए हैं और ये लॉन्ग शेप के beads लिए हैं। ये देख सकते हैं, इस तरीके के लॉन्ग शेप के beads लिए हैं, मिनिमम ट्वेंटी ग्राम्स। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन बनाना बहुत ही इजी है। प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। I hope आपको ये डिज़ाइन ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें इन सारी पल्लू के थ्रेड्स को नीट कर लेना है और इसके ऊपर ही इस टेप और मार्कर की मदद से एवरी हाफ इंच के डिस्टेंस पे मार्क कर लेना है। ये देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे एवरी हाफ इंच के डिस्टेंस पे मार्क कर लिया है। इस तरीके से मार्क करके वर्क करने में ये डिज़ाइन नीट आएगा। और अब नेक्स्ट हमें थोड़े से थ्रेड्स को लेना है।
एक स्मॉल साइज़ का नीडल लेंगे और ये जो हमने मार्क किया हुआ है एग्जैक्टली इसके ऊपर से ही इस नीडल को हमें यहाँ पे पास करके इस तरीके से इन सभी thread को अलग कर लेना है। जो लगभग हाफ इंच में जितने थ्रेड्स हैं उतने ही थ्रेड्स हमें लेने हैं, बाकी के thread साइड कर देने हैं। और इन्हें हल्का सा ट्विस्ट करते हुए यहाँ पे पल्लू के एग्जैक्टली ऊपर ही हमें एक नॉट बनाना है। इस तरीके से हमें टाइट नॉट बनाएंगे इन थ्रेड्स के, इन पल्लू के थ्रेड्स के हमें इस तरीके से नॉट बनाना है। नेक्स्ट हमें फिर से थोड़े से थ्रेड्स को नीट कर लेना है। उसके बाद ये जो हमने मार्क किया हुआ है इतने ही थ्रेड्स हमें लेके बाकी के thread साइड कर देने हैं। नीटली इन थ्रेड्स को लेना है और हल्का सा ट्विस्ट करते हुए पल्लू के ऊपर हमें एक टाइट नॉट बनाना है। इस तरीके से हमें एवरी हाफ इंच के डिस्टेंस पे जितने थ्रेड्स होते हैं उतने ही थ्रेड्स को लेके नॉट बनाते हुए फर्स्ट स्टेप कंप्लीट कर लेना है। इस तरीके से हमें एग्जैक्टली मार्क के ऊपर से ही नीडल को पास करना है और इतने थ्रेड्स लेने हैं। हल्का सा ट्विस्ट करके यहाँ पे एक टाइट नॉट बनाना है। ये देख सकते हैं हमने यहाँ पे तीन नॉट्स बना लिए हैं। इसी तरीके से हमें इन सारे पल्लू के नॉट्स बनाते हुए फर्स्ट स्टेप कंप्लीट करना है। नेक्स्ट हमें कोई भी एक स्मॉल साइज़ का नीडल लेना है और इसमें थोड़ा सा थ्रेड्स इंसर्ट करते हुए एक नॉट बनाना है। हमें यहाँ पे उतना ही thread लेना है जितना हमें टू फिंगर्स इस thread में से पास हो सके। नेक्स्ट हमें इस नीडल को इन थ्रेड्स में पास करके एक लॉन्ग शेप का बीड इंसर्ट कर लेना है। इस तरीके से इस नीडल से बहुत ही इजीली ये beads इस थ्रेड्स में इंसर्ट हो जाएंगे। उसके बाद ये जो सेकेंड वाला thread है इस thread को लेना है और ये जो हमने लॉन्ग बीड इंसर्ट किया हुआ है इस thread में हमें इस नीडल को अपोजिट डायरेक्शन में पास करके इन पल्लू के थ्रेड्स को इस तरीके से इस लॉन्ग बीड में से अपोजिट डायरेक्शन में पास कर लेना है।
और इन सब दोनों नॉट्स के ऊपर ही इस बीड को हमें नीटली सेट करना है। उसके बाद ये जो फर्स्ट वाला thread है, इस thread में हमें फिर से एक लॉन्ग बीड इंसर्ट कर लेना है। नेक्स्ट हमें ये जो सेकेंड वाला thread है, इस thread में इस नीडल को इंसर्ट करके ये जो लॉन्ग बीड है, इस नीडल को इस लॉन्ग बीड में से अपोजिट डायरेक्शन में स्लोली पास करके ये जो सारी पल्लू के जो थ्रेड्स हैं, इन थ्रेड्स को हमें इस तरीके से नीटली अपोजिट डायरेक्शन में पास कर लेना है। ये देख सकते हैं इस तरीके से हमने नीटली इन दोनों beads को बीड में से थ्रेड्स को पास करके इन्हें सेट कर लेना है और इस लॉन्ग बीड के बिल्कुल नज़दीक ही हमें एक टाइट नॉट बनाना है। इस तरीके से हमने दो beads इंसर्ट करके यहाँ पे एक नॉट बना लिया है। नेक्स्ट हमें फिर से दो पल्लू के नॉट्स लेने हैं, बाकी के साइड कर देने हैं। ये जो फर्स्ट वाला thread है, इस thread में हमें इस नीडल को इंसर्ट कर लेना है और एक लॉन्ग बीड इस thread में से पास कर लेना है। नेक्स्ट हमें ये जो सेकेंड वाला thread है, इस thread को ये जो हमने लॉन्ग बीड इंसर्ट किया हुआ है फर्स्ट thread में, इस लॉन्ग बीड में से हमें इस सेकेंड वाले thread को अपोजिट डायरेक्शन में स्लोली पास कर देना है। इन थ्रेड्स को इस तरीके से पास कर लेना है और इन बीड को ये जो नॉट है यहाँ पे इसे सेट कर देना है। उसके बाद फर्स्ट वाले thread में फिर से हमें एक लॉन्ग बीड इंसर्ट कर लेना है। इन थ्रेड्स में से पास कर लेने के बाद सेकेंड वाला ये जो thread है, इस thread को इस लॉन्ग बीड में से स्लोली अपोजिट डायरेक्शन में पास कर लेंगे। इस तरीके से हमें दोनों थ्रेड्स को इस लॉन्ग बीड में से अपोजिट डायरेक्शन में पास कर लेना है और इन्हें नीटली ये जो पल्लू के नॉट्स है यहाँ पे इन्हें सेट करते हुए इन दोनों थ्रेड्स को मिला के यहाँ पे एक टाइट नॉट बनाना है। ये देख सकते हैं हमने एक नॉट बना लिया है। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं हमने यहाँ पे दोनों लॉन्ग beads को दो थ्रेड्स में से अपोजिट डायरेक्शन में पास करके नॉट बनाया हुआ है। इसी तरीके से आप चाहो तो तीन लॉन्ग beads या फिर चार लॉन्ग beads भी अपोजिट डायरेक्शन में इंसर्ट करके यहाँ पे एक टाइट नॉट बना सकते हैं। ये डिज़ाइन थोड़ा सा बिग लगेगा और भी ब्यूटीफुल लगेगा। कस्टमर ने यहाँ पे Simple डिज़ाइन कहा था, सो मैंने यहाँ पे सिर्फ दो ही beads इंसर्ट करके एक नॉट बनाया हुआ है। फ्रेंड्स, इसी तरीके से मैंने सारे पल्लू के इन थ्रेड्स को यूज़ करते हुए और भी sareekuchu डिज़ाइंस बनाए हुए हैं। उनका लिंक मैंने ऊपर आई बटन में ऑल्सो वीडियो के एंड में भी दे दिया है, आपको वहाँ से वो सभी videos इजीली मिल जाएंगे।
यहाँ पे इस तरीके से स्लोली हमें पास करके इन दोनों beads को नीटली सेट कर लेना है। ये जो हमने ऊपर दो नॉट्स बनाए हुए हैं, यहाँ पे हमें बिल्कुल नज़दीक ही एक नॉट यानी सेट करके एक नॉट बनाना है। ये जो सेकेंड वाला लॉन्ग बीड है, इस लॉन्ग बीड के बिल्कुल नज़दीक ही हमें एक टाइट नॉट बनाना है। फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे ये जो सेकेंड लॉन्ग बीड के पास बिल्कुल भी गैप नहीं छोड़ना है, अच्छे से टाइट नॉट बनाना है। इसी तरीके से हमें ये बीड वर्किंग कंटिन्यू करना है। नेक्स्ट हमें 85 strands of silk thread लेना है और ये जो हमने नॉट बनाया हुआ है, इस नॉट के बैक साइड से हमें नीडल को पास कर लेना है, क्योंकि हमने यहाँ पे पल्लू के सीधे साइड से वर्क कर रहे हैं। सो हमें इन सिल्क thread को पल्लू के बैक, इस नॉट के बैक साइड से नीडल को पास कर लेना है। और अब नेक्स्ट हमें Zari thread लेना है। इन सिल्क thread के बैक साइड से Zari thread को पास करके एक और नॉट बनाना है, फिर एक टर्न लेना है। इन सभी सिल्क thread को टाइटली पकड़ते हुए एक और टर्न लेंगे। उसके बाद फिर से हमें एक टर्न लेके साइड में नॉट लगाना है। ये देख सकते हैं इस तरीके से अच्छे से हमें टाइट नॉट बनाना है। उसके बाद ये जो Zari thread है, इस Zari thread में से सेंटर में से हमें इस नीडल को पास कर लेना है। नीटली सेंटर में से इस Zari thread को पास कर लेने के बाद इन दोनों सिल्क thread और Zari thread दोनों को मिला के हमें यहाँ पे नीट कर लेना है और इन दोनों को मिला के नीटली हमें ट्रिम कर लेना है। ये देख सकते हैं इस तरीके से। नेक्स्ट कुच्चू बनाने के लिए इसे ऊपर की ओर स्लाइड करके हमें वर्क कंटिन्यू करना है। यहाँ पे हमें ग्रीन कलर का कुच्चू बनाना है। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं मैंने यहाँ पे चार ग्रीन कलर के और चार पिंक कलर के कुच्चू बनाए हुए हैं। ये वर्क कंप्लीट हो गया है। आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट videos में। Thanks for watching, see you soon.